नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नीज में आपका स्वागत है आज है उनी सप्रेल दिन बुधवार खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर अब किसान इस पोर्टल से ओनलाइन बेज सकते हैं फसल बेडा में महिला ओफिसर को घर सीटने के मामले पर NCW ने लिया संग्या पटना हाई कोर्ट में जादेगा जनगना पढ़ हुई सुनवाई बिहार सरकार ने भूमिहीन पडिवारों के लिये लिया बड़ा फैसला कुरोना के टिका को लेकर बिहार सरकार ने दी जानकारी अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 वड़ी खवरों के ओर विस्तार से और इनस फैक्टरी में अप्रेंटिस के 76 पदों पर निकली भरती आयूद नर्मान फैक्टरी चंदा के द्वारा ग्राजवेट, अप्रेंटिस, ग्राजवेट, इंजिनियर, ग्राजवेट, अप्रेंटिस, सामाने स्ट्रीम, टेक्नीशन, अप्रेंटिस, डिप्लोमा, होल्डर्स के कुल 76 पदों के लिए भरती नोटिफिकेशन जारी किया गया है अपरिंटेस पदों के लिए आविदन करने वाले कैनिडेट्स के पास किसी मानेता प्राप्त यूनिवर्सिटी टेकनिकल एजुकेशन बोर द्वारा प्रदान इंजिनियरिंग प्रादोगी में डिग्री डिप्रोमा या फिर सामाने अस्ट्रीम में डिग्री होना चाहिए निटीश काबिनेट की बैठक में कुल 11 एजेंडो पर लगी मोहर बीते दिन मुख्य मंत्रे निटीश कुमार के अध्यकस्ता में मुख्य सचिवाले में निटीश काबिनेट की बैठक आयूजित की गई थी जिसमें ग्रे विभाग सामाने प्रशासन विभाग, पडिवहन विभाग, वित विभाग, मंत्री मंद्र सचिवाले विभाग, विग्यान एव faithfulधिकी विभाग और स्वास्त विभाग के महतुपुन प्रस्तावों से जुरे कुल 11 एजेंडो पर मोहर लगाए गये हैं उनमें मोटर यान अधिनियम में संसोधन के प्रस्ताव को मन्जूर दे दी गई है राजे प्रोटोकॉल संवर्ग के विविन कोटी के 15 पदों के श्रीजन एवं बिहार प्रोटोकॉल संवर्ग नियामावाली 2023 को स्रुकृति दी है निदी सरकार ने मदुबानी के ततकालीन एसी जेयम अशोक कुमार दो को गंभीर कदाचार के आडोप में सेवा से बरखास्त कर दिया है बिहार पुलिस के प्रोसिक्षन प्राप्त कर चुके सिपाही रैंके पुलिस कर्मियों को दूसरे राज्यों की तर्ज पर अनुसंधान करने की सक्ती प्राधिक्रित करने के प्रस्ताव को स्रुकृति दी गई है इसके साथ ही सरकार ने कई और इजन्डो पर मुहर लगाई है बिहारी 95 में आज हम बात करेंगे गुर्मी चौधरी के बारे में गुर्मी चौधरी एक भारतिया भिरीता और मार्शल कलाकार है और भागलपूर बिहार में पैदा हुए हैं उन्हें रामायन में राम के चुतरन गीत हुई सबसे पड़ाई में मान सिंग, खुडाना और पुनर विवाज जुन्दगी मिलेगी दुबाड़ा में यह शुरज प्रताव सिंधना के लिए जाना चाता है 2012 में गुर्मी इतने जलक दिखला जा पांच में भाग लिया और बीजिता के रूप में उब्रे जिनोंने नचबली छे और फियर फैक्टर खत्रों के खिलारी पांच में भी भाग लिया और दोनों के प्रतम डणर अप के रूप में उब्रे गुर्मी चौतरी का बॉलिवोड फिल्म उद्योग में पहला प्रवेश दो हजार पंदर में था जब उन्हें फॉक्स स्टूडियोज इंडिया और विशेस फिल्म्स त्वारा निर्मित मनोवैग्यानिक थ्रीलर खामोशिया में जैदेव के चरत्र के रूप में चुना गया था यह एक प्रसक्षित मार्सल आर्टिस्ट भी है पटना हाई कोट में जाते का जनकना पढ़ हुई सुनवाई बित्य दिन पटना हाई कोट के चीफ जस्टस केवी चंदरन की खंडपीट के दौरा राचे में जातियों की गन्ना एवं आर्थिक सर्वेक्षन को चुनाती देने वाली अखलेश कुमार के दौरा की गई याच राचे में सरकार के दौरा जातियों और आर्थिक सर्वेक्षन कराई जा रही है वह सर्वेक्षन कराने का अधिकार राज्य सरकार के पास नहीं है बलकि केंदर सरकार के पास है जिसके बाद राज्य सरकार के एडवोकेट के दौरा कहा गया था कि आची का सुनवाई योग इस बात की चिंता रहती है कि वह फसल उगाने के बाद सारे फसल को बेच कैसे सकते हैं। पुर्णिया और कटिहार शामिल है आपकी जानकारी के बता दे कि स्पोर्टर से किसानों को जुरने के लिए रेजिस्ट्रेशन कराना होगा जो किसान इनाम.gov.in पर जाकर करा सकते हैं। कर पीटने के मामले को लेकर अब तक प्रशासन के द्वारा 45 आरोपियों को गिर्फतार किया जा चुका है। वही अब इस मामले पर NCW यानि की राश्चे महिला आयोग के द्वारा संग्याल लेते वे आयोग की अध्यक श्रेखा सरमा के द्वारा मुख्यस अचीव DGP, DM और SSP को एक नोटस भेजा गया है और उनसे जवाब मांगा गया है। बता दे कि उन्हें यह जवाब आयोग को एक सप्ता के अंदर देना होगा इसके साथ ही एक पत्र बिहार के DGP RS 30 को बिव्यक्तिगत रूप से लिखा गया है। जिसमें उनसे कहा गया है कि वह इस मामले का खुद नस्पक्च और सम्बंध जांच सुनिश्चित करें। कर्वेंसन सेंटर में G20 का श्रमिक सम्मेलन आयोजित क्या जाएगा जिसमें श्रमिक समुखों से जुरे विश्यों पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। वाले कारिकरम आयोजित किया जाएगे। इस बारे में विहर के रजश्व और भूमी सुधार विवार के अनुसार सचीफ जैसिंग के अनुसार यह सर्वेक्चन का कारे एक विशेश अप्लिकेशन के द्वारा पूरा किया जाएगा। उन्हें बताया किस अप्लिकेशन को अप्चारिक रूप से 25 अप्रैल को लॉंच किया जाएगा। अभी सर्वेक्चन के द्वारा पहले से दी गई भूमी का भी जायजा लिया जाएगा। प्रबंधर प्राधिकार के द्वारा एनाईटी के सहयोग से काम शुरू कर दिया गया है जिसे अगले तीन सालों में पूरा कर लिया जाएगा। गोलगर, दाउद खान का किला, आर्केोलोजिकल साइट अगमकुआ, बेगो जाम मस्जिद, चैर मंदिर, दोरुखी प्रतीमा, कुम्धार, छोटी पटंदेवी, जलालगर किला, निसान सिंग, सहीद मेमोरियल और हजारी मधर्मशाराज शामिल है। अब दस वर्ष पुढाने और नैक से ग्रेट प्राप्ट कॉलेज हो सकेंगे ऑटोनोमस। यूजी सी की आविदन कर सकते हैं, आपकी जानकारी के लिए बता दी कि अगर कोई कॉलेज ऑटोनोमस कोलेज होता है, तो वह अपने द्यानी गति वीडियो वह पार्ठे करम पर खुद का नियंतरन रख सकता है। और साथ यस तरह के कॉलेज को अलग से फंड के तौर पर यूजी सी से सहायता मिलती है, मालूम हो कि अभी तक राजी में बस एक ही ऐसा कॉलेज है, जैसे ऑटोनोमस का दर्जा मिला है, वह कॉलेज बिहार की राजधारी पटना में सिद्पटना विमेंस कॉलेज है। दी गई है, बता दे कि विवाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार, लोगों से यह अपील की गई है कि कोरोना से बहतर बचाओं के लिए टीका अवश्चे लगवाए, इसके साथ ही यह भी बताया गया है कि अब राजे के सभी सदर अस्पतालों में कोरोना का टीक अब रातर नौ बजे से अपराहन बारा बजे तक निश्रक उपलब्ध है, हलाकि यह सुवधा सरविवार एवं सरकारी अवकास के दिन यह सुवधा उबलब्ध नहीं रहेगी, वहें से जुरी अधिक जानकारी के लिए अत्वा शिकायत दर्ज करने के लिए विवाग के और से एक हल्प लाइन नंबर 104 भी जारी किया गया है। जिसके बाद ब्युरो दोरा इस मामले का सत्यापन किया गया और आडूपी के दोरा 20,000 रुपे रिश्वत के रूप में गर्फार किया गया। बादेश्वरनाद के रूप में जाना जाता है, मना जाता है कि मंदिल में स्विलिंग स्वेम प्रकट हुआ है क्योंकि यह सिवलिंग के जन्म के बाड़े में ग्यात नहीं है, भागलपुर के प्रसद धार्मे के स्थलों में से एक अपने तिहास और सनरचना की वजह से शिवलिंग के स्थापना कर यहीं पर पूजा अरचना की थी इस दिन तक भड़े जाएंगे बीएट प्रतमखन का परिक्षा फॉर्म अगर आप भी बीएट प्रतमखन 2022-24 की परिक्षा फॉर्म भरने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए हैं दरसल इस फॉर्म को भरने के शुरुआत बीते दन्यानी की 18 अप्रया से की जा चुकी है जो की 2 मई तक भरी जा सकेगी वह अगर आप 2 मई तक भी इस परिक्षा फॉर्म को नहीं भर पाते हैं तो आप 5 मई से 9 मई तक परिक्षा फॉर्म भर सकेंगे लेकिन इस दौरान आपको सामाने विलम सुल्क के साथ फॉर्म भरना होगा अपके जानकारी के लिए बता दे कि यह परिक्षा LNMU के ओर से संचारत करवाई जाती है इस परिक्षा को लेकर परिक्षा नियंतरक डॉक्टर मनुज कुमान के दोर अधिके जानकारी के नुसार यह परिक्षा मई महीने में ली जा सकती है हाला कि अब तक इस परिक्षा की तारीक को लेकर आधिकारिक तोर पर कोई पुस्टीन नहीं की गई है बिहार में अगले चार दिनों के लिए हीट वेव का अलट बिहार के जिलों में भिशन गर्मी पड़ रही है जिससे आम जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है दिन में तेज धूप हो रही है और गर्म हवा 12-19 किलो मीटर प्रती घंटे की रफतार से चल रही है पच्वार उत्तर पश्रिम के तरफ से गर्म हवा की वज़ा से जलन महसूस हो रही है मौसम विभाग ने कहा है कि अगले चार दिनों तक मौसम ऐसा ही रहेगा वहीं पुर्वी पश्रिम चंपारन सिवान छपडा, भागलपूर, बकसर, मौंगेर, खगरिया समेथ, 23 जिलो में अगले 18 घंटे तक हीट वेव कालर जारी किया गया है और कहा गया है कि जोरान अधिक्तम ताप मान 44 डिग्री और नियून ताप मान 26 डिग्री रहने की संभावना है मौसम विभाग ने कहा है कि 22 अप्रैस से बिहार के सभी हिस्सों में मौसम में सुधार दिखाई देगा दाखिल खारिजवा अने काडियों में बिहार का ये अस्थान अबवल दाखिल खारिज सहित अने कामकाज में भीतर प्रदर्शन करने वाले अंचलो को लेकर राजश्व एवं भूमी सुधार विवाग के द्वारा मार्च में किये गए काडियों को लेकर रैंकिंग जारी की गई है पता दे की जारी की गई इस रैंकिंग में बिहार के जिन 5 अंचल के द्वारा सबसे बहतर प्रदर्शन किया गया है उनमें सबसे पहले अस्थान पर 96.05 अंख के साथ बांका जुले के अमरपूर अंचल है इसके अलावा जिन 5 अंचल के द्वारा सबसे खड़ा प्रदर्शन किया गया है उनमें नीचे से पहले अस्थान पर 44.09 अंख के साथ मुझः परपूर का पारू अंचल दूसरे नमबर पर 45.08 अंख के साथ मदूबनी का अंधरा ठाडी चौथे नमबर पर 49.36 अंख के साथ सिवान का सिस्वन अंचल और पाँचवे नमबर पर 50.02 अंख के साथ मदूबनी का बासो पट्टी अंचल शामिल है बिहार के प्रिस्ट भूमी पर बनी फिल्म बेरा एक अगोरी इस दन होगी रिलीज 28 अपरेल 2023 को धिराल एंटर्टेर्मेंट के बैनर तल बनी एक होरर फिल्म बेरा एक अगोरी रिलीज होने वाली है जो की बिहार की प्रिस्ट भूमी पर बनी है बता दे कि जानकारी बिहार की राजधानी पटना में इस्तित एक नीजी होटल में प्रमोशन के लिए पहुँचे इस फिल्म के निर्माता राजु भारती के दोरा प्रसवारता के दोरान दी गई है उनने बताया कि इस फिल्म के लेखक सक्ती वीर धिराल और नर्देशक प्रेम धिराल है वहीं इस फिल्म में आपको मुख्य किरदार के रूप में सक्ती धिराल प्रेम धिराल और प्राजक्ता संदे देखने को मिलेंगी फिल्म के नरदेशक और अभिनेता प्रेम धिराल की द्वारा इस फिल्म को लेकर बताया गया है कि अब फिल्म एक नई सोच वाली नए मिजाज वाली फिल्म है उन्होंने बताया कि यह फिल्म तंत्र मंत्र की दुनिया से दूर एक साफ सुत्री हॉरर रहस्य रोमान से लब्रेस होने के साथ रोमान से भी भड़पूर है वीर कुवर सिंग जयनती पर बीजेपी निकालेगी भवे गौडव यात्रा नीरज कुमार बबलू के द्वारा बीते दिन पार्टी कारेयाले में एक प्रेस कॉन्फरेंस आयोजित की गई जिसमें उन्होंने बताया कि आजादी के अमरितकाल में 857 क्रांती के नायक वीर कुवर सिंग के जहनती को भवे तरीके से मनाया जाएगा उन्होंने बताया कि इसके लिए बीजेपी की ओर से भवे शोभा यात्रा निकाली जाएगी इसके अतरिक तो उस दिन कई तरह के कारेक्रम भी आयोजित किया जाएगे उन्होंने बताया कि इस कारेक्रम को लिएक टीम का गठन किया जा चुका है इसके साथ उन्होंने पूरे प्रदेश वासियों से अपील करते वे कहा कि वह सभी इस सोभा यात्रा में जरूर हिस्सा ले आपके जानकारी के लिए बता दे कि इस काड़ेकरम का संयोजक बीजेपी विधायक वह पुर्वमंत्री नीरज कुमार बबलू को ही बनाया गया है सानिकों का सहरा लेकर राजनीती करती है पीजेपी इससे मुद्दे को उठा कर अपना वोट बैंक बनाना चाहती है उन्होंने कहा कि घटनाओं को जानबूच कर सानिकों के साथ अंजाम गिया जाता है ताकि उस पर कारवाई की जाए और वोट बैंक को मजबूत बनाया च सराप बंदी पर सियम नितीश के फैसले पर बीजेपी हुई हमला वर बिहार के मोतिहारी में जहीली सराप सुई मोटों के बाद बिहार की राजनितिक गलियारों में गरμी बढ़ गई है एक तरफ जहां बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार के द्वारा सराव से मरने वाले लोगों के परीजनों को मुआवजे की बात कही गई है तो दूसरी तरफ बीजेपी उसके इस बयान पर लकादार हमलावर है वहीं अब बिहार के पुर्व डिप्टी सीम श्रील कुमार मोदी के द्वारा सीम नितीश पर हमला करते वे कहा गया है कि मुख्यमंत्री को यह फैसला पहले ही ले लेना चाहिए था और इसके साथ ही सीम नितीश को दो लाक रुपे मुआफजे के रूप में उन लोगों को भी देना चाहिए जो जहरी सराब पीने से अपनी आखों की रोशनी खुचुके हैं सभी 500 परिवारों को ब्यास सहित मुआफजा मिले इसके लावा जेल में बंद 25,000 लोगों को रिहा कर दिया जाए और इससे जुड़े 3,61,000 मुकद में वापस ले लिये जाए सराब मामले में ग्रफतार लोगों को अलग जेल में रखा जाए जो पीएगा वहमड़ेगा जैसी टिपनी के लिए मुख्यमंत्री को माफी माँगनी चाहिए आईपिल 2030, रायस्थान के खिलाफ खाता खुलने उतरेगी लखनव की टीम चैपुर के सवाई मान सिंग स्टेडियम में आज रायस्थान रोल्स के सामने होंगे लखनव सूपर जायंस दोनों की टीम बहतरीन और दमदार है संजू सैंसन की कप्तानी वाली रायस्थान की टीम इस वग पॉइंट स्टेवल में टॉप पर है और वो लखनव के खिलाफ भी अपने जीत के सरसले को जारी रखना चाहेंगे रायस्थान की टीम डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटन्स को खड़ा कर आ रही है और उनके होसले बुलंद होंगे वहीं लखनव की बात करें तो केल राहूल की अगवाई वाली इस टीम को पंजाब ने पिछले मुकाबले में हराया था रायस्थान के खिलाब वो भी जीत के रादे से मैदान में उतरेंगे रायस्थान बनाम लखनव हेट टो हेट देखे तो अभी तक कुल दो मुकाबले हुए हैं और लखनव की टीम एक बार फिर जीत दर्ज करने में सफल नहीं हो पाई है दोरबार रायस्थान ने जीत दर्ज की है लखनव की टीम इसलिए इस रिकॉर्ड को भी सुधारना चाहेगी बतादे किस मैच के शिर्वास साम सारे साथ वज़े से हो जाएगी भारत के इतियास में आज की तारीक है बेहत खास भालोल लोदी ने 1451 में दिली पर कबजा किया स्यामा प्रशाद मुखर जी 1950 में इस्तिफा देने वाले पहले काबिनेट मंदरी बने B.S.F. ने 2001 में मिघाले के गाउं से बांगला देशी सेना को मार भैगाया था अठासो चौसत में पंचाब के प्रसद आरे समाजी नीता समा सुधारक और सक्षावित महात्मा हंसराज का जन्हुआ 1968 में बॉलिवुड अभी नीता अर्शद वार्शी का जन्हुआ 1977 में भारत की प्रसद एथलेटिक्स खिलारी अंजु बॉबी जोर्ज का जन्हुआ भारतीय राश्य कॉंग्रस के पुर्व अध्यक्ष सैयद हसन इमाम का निदन 1933 में हुआ था आज के दिन को भारत द्वारा अपग्रा छेत्र में प्रवीश दिवस विश्व यकृत दिवस और साइकल दिवस के रूप में मनाया जाता है वारखन में आज हम बात करेंगे लॉक्डाउन के बारे में सुसल मीडिया पर कहीं सूचना बारल होती है लेकिन सभी सच हो ये ज़रूई नहीं है इसी करें में आज हम बात करेंगे लॉक्डाउन के बाड़े में दरहसल P.I.B. ने अपने ट्विट में लिखा है कि डेली ट्रेंडिंग न्यूज नामक यूटूब चैनल के एक वीडियो में दावा क्या जा रहा है कि कुरोना वाइरस संक्रमन के बढ़ने के कारण मई में भ ट्विटर पर गरत पोस्ट से लोगों के बीच नकरात्मक जैसे सिती उत्पन न हो इसके लिए पॉलिसी बनाई गई है पता दिक इसके तहट ट्यूटर ने यूजर्स के लिए कुछ नए लेबर्स पेश की हैं जनका इस्तमाल भाविश्य में सिती के मुताबिक किया जाए हेलफुल कंड़क्ट पॉलिसी का उलंगन होनी पर कंपनी के ओर से ऐसे पोस्ट की विजिबिलिटी बहुत कम यूजर्स तक समित कर दी जाएगी इतना ही नहीं नफरत फिलाने वाले पोस्ट को ट्वीटर पर खोज पाना पे मुश्किल होगा यूजर द्वारा सेयर की और किसी गंभीर बिमारी के आधार पर किसी दूसरे यूजर के खिलार ट्वीट नहीं कर सकता ट्वीटर यूजर किसी ऐसी प्रोफाइल का बिस्तमाल नहीं कर सकता जिसमें नफरत फिलाने का उदेशन है थो मृत समझी जा रहे ही भारतिये परवातरो ही बलजीत को और वापस पहुची अनपुर्णा बेस कैम बीते दिन सुबह ऐसी जानकारी निकल कर सामने आये थी कि भारतिये परवातरो ही बलजीत को और अनपुर्णा बेस कैम से लापता हो गई है और साथ ही ऐसी संभावना ज पोस्ट में कहा गया है कि हमें यह बताते वे खुशी हो रही है कि बलजीत कोड को पहार से एर लिफ्ट के जाने के बाद अनपुर्णा बेस कैम्प में सुरक्षित पहुंचा दिया गया है और जल्दी उन्हें मेडिकल जांच के लिए वापस काट मांडू ले जाया जाएग हम उनकी उतकरस्ट उपलब्धी के लिए उनकी सराना करते हैं और हम सभी के लिए प्रेणा बनने के लिए उनकी सराना करते हैं हम सभी पाइनियर एडवेंचर टीम के सदश्यों के साथ साथ एलिकॉप्टर रेस्क्यू और सभी अनपुर्णा अभियान के सदश्यों को धन इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है आपके नुसार राजी के एतिहासिक धरोहरो को बचाने के लिए क्या-क्या उपाई किये जाने चाहिए आपने जवाब हमें मारे कमेंट सेक्से में लिखकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम ख़बरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी निउस और साथ ही अगर आप यूटूब से देखे रहें चालम को सब्सक्राइब करना और अगर आप फे आपने बाद